हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम करने वाले हैं क्लास नाइन्थ अलजेब्रा का Practice Set 3.5, ठीक है। तो ये जो आपका Practice Set 3.5 है ना, इसके अंदर टोटल कितने क्वेश्चंस दिए गए हैं? तो 13 क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है। तो इन 13 क्वेश्चंस को हम लोग तीन वीडियोस में कंप्लीट करने वाले हैं। जो हमारा पहला वीडियो होगा, यानी कि ये वाला, इसमें हम लोग सॉल्व करेंगे एक से लेकर के चार तक के क्वेश्चंस, ठीक है। फिर दूसरे में हम लोग सॉल्व करेंगे पाँच से लेकर के आठ तक के क्वेश्चंस को, और जो हमारा लास्ट वीडियो होगा उसमें हम लोग देखेंगे Question number 9 to 13, ठीक है। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। तो ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन। देखो इसमें क्या लिखा है, find the value of the polynomial two x minus two x cube plus seven using given values for x. यानी कि हमें क्या करना है, देखो हमारे पास ये पोलिनोमियल दिया गया है, ठीक है। तो इस पोलिनोमियल का वैल्यू हम लोगों को फाइंड करना है, बराबर। और यहाँ पर ना x के वैल्यूज दिए गए हैं, तो उन x के वैल्यूज के लिए इस पोलिनोमियल का वैल्यू क्या होगा वो हमें बताना है। तो चलो फिर देखते हैं एक एक करके। तो यहाँ पर देखो स्टूडेंट, x का वैल्यू क्या दिया है, थ्री दिया है। तो देखो अगर हमें किसी भी पोलिनोमियल का वैल्यू निकालना होता है तो हम क्या करते हैं, उस पोलिनोमियल में, जैसे यहाँ पर देखिएगा ये हमारे पास पोलिनोमियल है ना, तो इसमें हम क्या करेंगे, x का वैल्यू क्या रखेंगे, देखो यहाँ पे x का वैल्यू क्या दिया है, थ्री, तो इसमें हम लोग x के प्लेस पर थ्री रखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे, फिर जाके हमें इस पोलिनोमियल का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो फिर देखते हैं, यहाँ पर मैं लिखती हूँ सॉल्यूशन, ठीक है। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, लेट, ये जो पोलिनोमियल दिया गया है इसको हम लोग मान लेते हैं कि ये क्या है, p of x। आपको पता है ना पोलिनोमियल को इस तरीके से डिनोट किया जाता है, मैंने आपको बताया भी था। चलो क्या दिया है, two x minus two x का क्यूब प्लस सेवन। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर x का वैल्यू क्या दिया है, थ्री दिया है ना, यहाँ मैं लिखती हूँ कि x which is equal to three, ये यहाँ पे दिया गया है, बराबर, ये क्वेश्चन में दिया है। तो चलो अभी x के प्लेस पे हम लोग थ्री पुट करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, p of three which is equal to two into x के प्लेस पर हमें क्या लिखना होगा, थ्री लिखना होगा। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया three minus two into x cube, तो x के प्लेस पर हम लोग क्या लिखेंगे, थ्री लिखेंगे। यहाँ पे आ जाएगा थ्री का क्यूब प्लस सेवन, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिएगा टू थ्री से क्या होता है बच्चों, सिक्स होता है। फिर यहाँ पे माइनस का साइन, फिर टू इंटू थ्री का क्यूब करो, देखो कितना आएगा, थ्री थ्री से नाइन और नाइन थ्री से क्या होता है, ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया स्टूडेंट, ट्वेंटी सेवन लिख दिया। फिर यहाँ पे लिखा प्लस सेवन, ठीक है। फिर क्या आएगा देखिए सिक्स माइनस, इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं तो two two into twenty seven क्या आएगा, टू सेवन सा होता है फोर्टीन, फिर वन आ गया, टू टू सा फोर वन फाइव, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टी फोर प्लस सेवन। चलिए अभी इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो छः और सात कितना हो जाएगा, दोनों भी प्लस में है ना, प्लस सिक्स प्लस सेवन दोनों आपस में जुड़ जाएँगे। तो जब इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो कितना होगा, छः छः बारह एक तेरह, यानी कि यहाँ पे थर्टीन आ जाएगा। थर्टीन माइनस फिफ्टी फोर, चलो अभी माइनस करो, चार में से तीन गया तो एक और पाँच में से एक गया तो चार, यानी कि यहाँ पर क्या आएगा माइनस फोर्टी वन। समझ में आया माइनस फोर्टी वन कैसे आया, देखो ध्यान से सुनिएगा, 54 में से मैंने 13 को माइनस किया तो मुझे क्या मिला, 41 मिला, ठीक है। और माइनस क्यों आया, क्योंकि इन दोनों में से बड़ा नंबर कौन है, 54, ये किसमें है, माइनस में है ना, इसीलिए इसका जो भी हमें फाइनल आंसर मिलेगा वो भी माइनस में ही मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने p ऑफ 3 बता दिया, यानी कि जब x का वैल्यू क्या होगा, 3 होगा, तो फिर उस पॉलिनोमियल का वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस फोर्टी वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लास्ट में लिख सकते हो कि value of, value of the given polynomial is, given polynomial is minus forty one, ठीक है, when x which is equal to क्या है, 3, मतलब जब x का वैल्यू 3 होगा तो फिर गिवन पॉलिनोमियल का वैल्यू हमें क्या मिलेगा, माइनस फोर्टी वन, ठीक है। समझ में आ गया आप लोगों को। तो ये पहला सब क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। फिर इसी में देखिएगा x का एक और वैल्यू दिया गया है माइनस वन, तो अगर x का वैल्यू माइनस वन हो गया, मतलब माइनस वन हम लेंगे तो फिर, अ, इस पॉलिनोमियल का वैल्यू क्या होगा, चलो उसको भी हम लोग फाइंड करते हैं। ये पहला सब क्वेश्चन था, अब दूसरा हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। चलिए देखते हैं x का वैल्यू यहाँ पे क्या दिया है, माइनस वन दिया है, है ना। यहाँ पे हम लिखते हैं इसका सॉल्यूशन। बताइए हमारे पास पॉलिनोमियल क्या है, जल्दी से बोलो। यहाँ पे मैंने बताया था ना आप लोगों को, two x minus two x का क्यूब प्लस सेवन, ठीक। फिर यहाँ पर जरा देख लो x का वैल्यू क्या दिया है, माइनस वन दिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, जहां पर भी x है वहां पे हम क्या रखने वाले हैं, माइनस वन, यस। चलो रखते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे minus one, p of minus one which is equal to two into x के प्लेस पर माइनस वन लिखा मैंने, फिर माइनस टू एक्स का क्यूब है ना, तो एक्स के प्लेस पर हम लोग माइनस वन लिखेंगे, माइनस वन का क्यूब, फिर यहाँ पे प्लस सेवन, ठीक है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर क्या होगा, टू इंटू माइनस वन करोगे तो कितना आएगा, two into minus one minus two, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया माइनस टू, फिर उसके बाद माइनस का साइन और यहाँ पे टू आ गया। आप ध्यान से सुनिएगा मेरी बातों को, यहाँ पर क्या लिखा है, माइनस वन का क्यूब। माइनस वन का क्यूब मतलब क्या होता है, देखो, अ, जैसे हम जानते हैं, रुको बताती हूँ आप लोगों को, minus one into minus one into minus one, यानी माइनस वन का मल्टीप्लाई कितने बार होगा, तीन बार होगा, है ना। तो देखिए वन वन सा वन, वन वन सा वन, यानी लास्ट में क्या आएगा, वन आएगा। अब प्लस आएगा कि माइनस आएगा ये भी जरा देख लो। तो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है। देखो ये माइनस ये माइनस, यहाँ पे प्लस हो गया, फिर प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, यानी कि इसका जो फाइनल आंसर है ना वो माइनस में आएगा। मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, माइनस वन, उसके बाद यहाँ पे मैंने लिख दिया प्लस सेवन, उसके बाद क्या होगा देखो माइनस टू, फिर यहाँ पर देखो इन दोनों का हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, minus two into minus one करोगे तो कितना आएगा, तो टू वन ज़ा टू और माइनस माइनस मिल करके यस वेरी गुड प्लस हो जाएगा, उसके बाद प्लस सेवन। फिर देखिए माइनस टू प्लस टू दोनों हो जाएंगे कैंसिल, क्योंकि एक माइनस में एक प्लस में तो कैंसिल ही होता है। फिर यहाँ पर क्या आएगा सेवन, यानी अगर हमने x का वैल्यू वन लिया तो फिर हमें इस पॉलिनोमियल का वैल्यू क्या मिलेगा, सेवन मिलेगा, ठीक है। तो आंसर लिख दो यहाँ पर, जैसे हमने इधर लिख करके बताया था वैसे यहाँ पर भी लिख देंगे। क्या लिखेंगे कि value of the polynomial, value of the Given polynomial is, given polynomial polynomial is seven when x which is equal to minus one, यानी कि जब x का वैल्यू माइनस वन होगा तो फिर इस पॉलिनोमियल का वैल्यू क्या आएगा, तो सेवन आएगा, ठीक है, समझ गए अच्छे से। चलो अभी आगे चलते हैं। एक और इसमें दिया गया है x का वैल्यू दिया गया है अभी जीरो, तो अगर x का वैल्यू जीरो होगा तो फिर इस पॉलिनोमियल का वैल्यू हम लोगों को बताना है, कोई बात नहीं, वो भी हम बता सकते हैं। चलो देखते हैं, यहाँ पे मैं थर्ड वन सॉल्व कर रही हूँ। देखो यहाँ पे x का वैल्यू दिया गया है जीरो, है ना, हमारे पास पॉलिनोमियल क्या है, चलो जल्दी से लिखते हैं, p of x which is equal to, देखो two x minus two x का क्यूब प्लस सेवन। अभी हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर x का वैल्यू जीरो दिया गया है ना, तो x के प्लेस पे अभी हम लोग जीरो रखने वाले हैं, यानी कि p of zero which is equal to two into x के प्लेस पर जीरो लिखा माइनस टू इंटू एक्स के प्लेस पे जीरो, यानी कि जीरो का क्यूब, फिर यहाँ पे प्लस सेवन आ जाएगा। आप देखिएगा टू इंटू जीरो करेंगे तो जीरो माइनस, यहाँ पे जीरो का क्यूब करेंगे तो जीरो आएगा और टू इंटू जीरो करेंगे तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, प्लस सेवन, ठीक है। तो जीरो माइनस जीरो तो जीरो ही होता है, फिर यहाँ पे आ गया प्लस सेवन, है ना। मतलब पी ऑफ जीरो हमें क्या मिला है स्टूडेंट, ये हमको मिला है सेवन, यानी कि अगर x का वैल्यू जीरो हम लेंगे तो फिर हमें उस पॉलिनोमियल का वैल्यू क्या मिलेगा, तो सेवन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि value of the value of the given polynomial given polynomial is seven when x which is equal to zero, यानी जब x का वैल्यू जीरो होगा तो फिर उस पॉलिनोमियल का वैल्यू हमें क्या मिलेगा, तो सेवन मिलेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो पहला क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हुआ, ठीक है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर टू। इसमें क्या दिया हुआ है कि for each of the following polynomial find p of one, p of zero and p of minus two, यानी कि हर एक पॉलिनोमियल के लिए हमें पी ऑफ वन बताना है, पी ऑफ जीरो बताना है और क्या बताना है, पी ऑफ माइनस टू, ठीक है। तो कैसे होगा चलिए आपको बताती हूँ। देखिए यहाँ पर हम लिखते हैं सॉल्यूशन, है ना। हमारा पॉलिनोमियल क्या है, p of x which is equal to x का क्यूब, बराबर। हमें क्या क्या बताना है, पी ऑफ वन। तो चलो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग पी ऑफ वन फाइंड कर लेते हैं। तो पी ऑफ वन का मतलब क्या हुआ, हमें ना x के प्लेस पे क्या लिखना है, वन लिखना है, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर x है ना, तो इसके प्लेस पे हम लोग वन लिखेंगे। यहाँ पर हो जाएगा वन का क्यूब। तो बताओ जल्दी से वन का क्यूब क्या होता है, वन का मल्टीप्लाई आप कितने बार भी कर लो, वन क्यूब मतलब क्या, one into one into one, है ना। तो देखो वन वन ज़ा वन, वन वन ज़ा वन, आंसर क्या आएगा, वन ही आएगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे बच्चे लोग वन, ठीक है।
तो ये हो गया पी ऑफ़ वन। अब हमें क्या बताना था? पी ऑफ़ ज़ीरो। तो यहाँ पर मैंने लिखा पी ऑफ़ ज़ीरो। अभी x के प्लेस पे क्या लिखूँगी? ज़ीरो। तो यहाँ पे आएगा ज़ीरो का क्यूब। बताइए ज़ीरो का क्यूब कितना होगा? ज़ीरो ही होगा। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया ज़ीरो। फिर हमें क्या बताना था? पी ऑफ़ माइनस टू। तो यहाँ पर मैंने लिखा p of minus two which is equal to, ये x के प्लेस पर माइनस टू लिखेंगे, माइनस टू का क्यूब। तो माइनस टू का क्यूब मतलब क्या? माइनस टू का मल्टीप्लाई हमें करना है। कितने बार करना है? तो तीन बार करना है, ठीक है। तो देखिए टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यहाँ पे आ गया एट और प्लस आएगा कि माइनस आएगा? तो देखो माइनस माइनस प्लस और प्लस माइनस माइनस, यानी कि फाइनल आंसर हमें किसमें मिलेगा? माइनस में मिलेगा, यानी कि माइनस एट हो जाएगा। क्या? पी ऑफ़ माइनस टू, ठीक है। तो आप देख सकते हो हमने इस पोलिनोमियल के लिए तीनों ही बता दिया, पी ऑफ़ वन बताया, पी ऑफ़ ज़ीरो और लास्ट में हमने बताया पी ऑफ़ माइनस टू, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट सब क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब बारी है सेकंड वन की। तो इसमें भी हमें वही काम करना है। क्या करेंगे देखिएगा, यहाँ पर जो वेरिएबल है ना, यहाँ पे वेरिएबल क्या है? Y। तो अभी y के प्लेस पे हम लोग क्या रखेंगे, ये जो वैल्यूज दिए गए हैं वो हम यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर मैं लिख दूंगी सॉल्यूशन। फिर हमारे पास पॉलिनोमियल क्या है, p of y which is equal to y का square minus two y plus five, यही है ना। अब ध्यान से देखिएगा p ऑफ़ वाई यानी कि y के प्लेस पे हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट, वन लिखेंगे। सबसे पहले p ऑफ़ वन बताना था ना, तो यहाँ पर मैंने p ऑफ़ वन लिखा। अभी y स्क्वायर है तो यहाँ पे क्या आएगा, वन का square minus two into y के प्लेस पर, यस वेरी गुड, वन रखना है। फिर यहाँ पे आ गया प्लस फाइव। अब देखिएगा वन का स्क्वायर कितना होता है, वन होता है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया वन माइनस टू वन ज़ा टू प्लस फाइव। अभी क्या होगा, तो देखो यहाँ पर ये और ये प्लस में है ना, तो एक और पाँच कितना हो जाएगा, छः। सिक्स माइनस टू करने पे क्या आएगा, फोर आएगा, यानी कि पी ऑफ़ वन हमें क्या मिल गया, तो फोर मिल गया, ठीक है। याद रहेगा आप लोगों को। यहाँ पर हमने ये पी ऑफ़ वन बताया। अब बारी है पी ऑफ़ जीरो की। चलो अभी हम क्या करेंगे, जहां पर भी y है वहां पर हम लोग जीरो रखने वाले हैं। तो देखिएगा ये y है ना, तो यहाँ पे आएगा जीरो का square minus two into y है ना, तो y के प्लेस पे जीरो प्लस फाइव, ठीक है। तो जीरो का स्क्वायर जीरो, यहाँ पर भी जीरो, उसके बाद से प्लस फाइव। तो बताइए जीरो माइनस जीरो जीरो होता है और उधर प्लस फाइव, यानी कि पी ऑफ जीरो हमें क्या मिलेगा स्टूडेंट, ये हमको फाइव मिल जाएगा, ठीक है, समझ गए ना। फिर उसके बाद हमें पी ऑफ माइनस टू बताना था ना, तो यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, मतलब मैं लिखती हूँ पी ऑफ माइनस टू। अभी हम क्या करेंगे, जहाँ पर भी y है वहाँ पर लिखने वाले हैं माइनस टू। तो देखिएगा ये y है ना, इसके प्लेस पे हम लिखेंगे माइनस टू का स्क्वायर आ जाएगा, फिर माइनस टू इंटू वाई के प्लेस पर माइनस टू प्लस फाइव। चलो अब आगे देखो, माइनस टू का स्क्वायर करो तो टू टू ज़ा फोर, माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है, यहाँ पे आ जाएगा प्लस फोर। उसके बाद देखिएगा माइनस टू माइनस टू, तो बताइए टू टू ज़ा फोर और यहाँ पे आ जाएगा प्लस फोर, है ना, प्लस फोर ही आएगा ना, क्योंकि देखो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, और टू टू ज़ा फोर, उसके बाद से प्लस फाइव, चार चार आठ, आठ पाँच कितना होता है तेरह, यानी कि पी ऑफ माइनस टू हमें क्या मिला, तो थर्टीन मिला। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ therefore p of minus two which is equal to thirteen, है ना। तो यहाँ पे सेकंड सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। अब बारी है थर्ड वन की। तो यहाँ पर देख लीजिए हमारे पास पॉलिनोमियल क्या दिया गया है, पहले उसको हम लिखते हैं। तो p of x which is equal to X raise to four minus two x का स्क्वायर माइनस एक्स, बराबर। अभी हमें पी ऑफ वन बताना था ना, तो इसमें हम क्या करेंगे, जहां पर भी एक्स है वहां पर वन लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एक्स है ना, तो यहाँ पे क्या आएगा, वन का power four minus two into x के प्लेस पे हमें क्या लिखना होगा, यस वन लिखना होगा, है ना। तो यहाँ पर मैंने लिखा माइनस टू इंटू और यहाँ पे आ जाएगा वन का स्क्वायर, फिर इधर आएगा माइनस एक्स। अब आगे देखो वन रेज टू फोर, तो वन का मल्टीप्लाई आप कितने बार भी कर लो, वन का पावर कुछ भी होने दो, आंसर तो वन ही आता है। तो यहाँ पर आएगा वन, उसके बाद माइनस, यहाँ पे टू इंटू वन का स्क्वायर वन, फिर अच्छा ये एक्स के प्लेस पर वन लिखना था ना, यस, तो यहाँ पर मैंने वन लिखा, इधर माइनस वन। अभी क्या होगा, तो देखो ये प्लस वन ये माइनस वन दोनों हो जाएंगे कैंसिल, एक एक प्लस में एक माइनस में तो कैंसिल ही होगा ना, तो इन दोनों को मैंने कैंसिल कर दिया। फिर टू वन ज़ा टू, यानी कि यहाँ पर देखिएगा पी ऑफ वन हमें क्या मिला स्टूडेंट, ये हमें मिला है माइनस टू, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया P of one which is equal to minus two. अब हमें बताना होगा पी ऑफ जीरो, तो यहाँ पर मैंने लिखा कि P of zero which is equal to, अब जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पर हम क्या लिखने वाले हैं, तो जीरो लिखने वाले हैं, है ना। तो ये एक्स के प्लेस पर मैं क्या लिखने वाली हूँ, जीरो। यहाँ पे आएगा जीरो का power four minus two into, इधर आ जाएगा जीरो का स्क्वायर, फिर यहाँ पे आएगा माइनस जीरो। अब ध्यान से देखिएगा, इधर आएगा जीरो और टू जीरो सा जीरो ही होता है। देखो जीरो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो और टू इंटू जीरो तो जीरो आएगा। यहाँ पर मैंने लिख दिया जीरो, फिर इधर भी जीरो, यानी कि पी ऑफ जीरो हमें क्या मिलेगा स्टूडेंट, जल्दी से बोलो, तो ये हमें जीरो ही मिलेगा, बराबर। तो हमने पी ऑफ जीरो भी निकाल लिया। अब बारी है पी ऑफ माइनस टू की, तो यहाँ पर मैंने लिखा पी ऑफ माइनस टू। इसमें हम क्या करेंगे, जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पे अभी लिखने वाले हैं माइनस टू, ठीक है, यानी एक्स के प्लेस पर हमें माइनस टू लिखना है ना। तो चलो देखते हैं, यहाँ पे आएगा P of minus two which is equal to, देखिए यहाँ पर एक्स है तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस टू का पावर फोर, फिर माइनस टू इंटू एक्स के प्लेस पर माइनस टू का स्क्वायर, फिर इधर माइनस, अच्छा माइनस टू है ना, तो यहाँ पर ये एक्स के प्लेस पर क्या आएगा बच्चे लोग, माइनस टू, ठीक है। देखो minus two raise to four, तो minus two raise to four का मतलब क्या होता है, माइ-, मतलब माइनस टू का मल्टीप्लाई हमें चार बार करना है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अब मैं आपको लिख करके नहीं ऐसे बोल करके बताऊंगी, सुनो ध्यान से। हमें चार बार मल्टीप्लाई करना है ना, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, यानी कि यहाँ पर क्या आएगा सिक्सटीन। अब प्लस आएगा कि माइनस आएगा, तो चलो देखते हैं। देखो ये स-, चारों के चारों किसमें माइनस में है ना, तो माइनस माइनस प्लस, देखो माइनस माइनस प्लस, फिर प्लस माइनस माइनस और माइनस माइनस प्लस, समझा ना। देखो माइनस माइनस प्लस, फिर प्लस माइनस माइनस और माइनस माइनस प्लस। तो यहाँ पर ये जो भी इसका आंसर आएगा वो तो प्लस में आएगा, ये ऑलरेडी प्लस में है। फिर देखिएगा माइनस टू इंटू टू का स्क्वायर करोगे तो फोर, प्लस के माइनस, सोचो सोचो जल्दी से, तो दो का मल्टीप्लाई दो बार करना, माइनस माइनस प्लस होता है, इसीलिए यहाँ पे प्लस में आ जाएगा। फिर ये देखो माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे आ जाएगा प्लस टू, ठीक है। अब हमें क्या करना चाहिए, रुकिए बता दूँ आप लोग को। सिक्सटीन माइनस टू फोर ज़ा मल्टीप्लाई करेंगे, टू फोर ज़ा एट प्लस टू। याद रखना पहले ही माइनस मत करना, बोडमास आप लोगों को पता है ना, बताती हूँ रुको। देखो बोर्ड मास जानते हो ना? इसमें हमें क्या करना होता है, सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करने का, उसके बाद से जो ऑफ वाले रहते हैं ना उनको, जैसे ऑफ लिखा रहता है ना वन ऑफ टू इस तरीके से, तो पहले उसको सॉल्व करने का, फिर उसके बाद डिवीजन करना, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन और लास्ट में सब्ट्रैक्शन करने का, ठीक है। तो देखो इसमें मल्टीप्लिकेशन था, सब्ट्रैक्शन था और एडिशन था, है ना। तो सबसे पहले क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन। इसके लिए मैंने पहले मल्टीप्लाई किया है ना, तो पहले आप माइनस करते मत बैठना वरना गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये बॉडमास का जो रूल है ना, ये आप लोग के दिमाग में होना चाहिए इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करते टाइम पे, ठीक है। मतलब जिसमें प्लस भी हो, माइनस भी हो, डिवीजन भी हो, तो कौन सा पहले करें, है ना। आप लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है। अगर आपने अपने मन से जब मन किया प्लस कर दिया, जब मन किया माइनस कर दिया, तो ऐसे आपका आंसर गलत आएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे। सबसे पहले क्या करना था, एडिशन करना था ना, बोर्ड मास, हाँ एडिशन करना था, ठीक है। यहाँ पे सब्ट्रैक्शन एडिशन अगर इधर उधर किया तो भी आपको आंसर सही ही मिलेगा, लेकिन फिर भी चलो ठीक से हम करते हैं। ये देखो ये प्लस में, ये प्लस में, तो सोलह और दो कितना होता है, अट्ठारह होता है। अट्ठारह माइनस आठ करो, बोलो जल्दी से कितना आएगा, दस आ जाएगा, ठीक है ना। तो पी ऑफ माइनस टू हमें क्या मिला, तो टेन मिला। P of minus two which is equal to ten, सही है ना। सोलह में से आठ गया होता तो आठ, और हाँ वैसे भी आता, चलो ठीक है कोई बात नहीं। तो यहाँ पर आपका ये जो क्वेश्चन नंबर टू था ये कंप्लीट हुआ। तीन सब क्वेश्चंस दिए गए थे, तीनों में हमें वही बताना था, P of one, P of zero, P of minus two, जो हमने बता दिया है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, इसमें क्या लिखा हुआ है कि if the value of the polynomial m cube plus two m plus a is twelve for m which is equal to two, then find the value of a. अब इसका मतलब क्या हुआ, इसमें क्या दिया है, तो ये देखिए ये रहा आपका पोलिनोमियल, है ना। तो इस पोलिनोमियल का वैल्यू दिया गया है for m which is equal to two, यानी कि जब m का वैल्यू क्या होगा, टू होगा, तो फिर इस पोलिनोमियल का वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। तो अभी इसकी मदद से हमें यहाँ पर a का वैल्यू फाइंड करना है। अब ये कैसे होगा, चलिए आप लोगों को बताती हूँ। यहाँ पे हम सबसे पहले लिखने वाले हैं सॉल्यूशन, फिर उसके बाद हम यहाँ पे कंसिडर कर लेते हैं कि जो हमारा पोलिनोमियल है ना वो क्या है, P of m which is equal to, बताइए क्या है, m cube plus two m plus a, बराबर। देखिए यहाँ पे m का वैल्यू क्या दिया है, टू, तो जब m का वैल्यू क्या होगा, टू होगा, तो फिर उस पोलिनोमियल का वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्वेल्व। यानी कि इसमें क्या दिया है, देखिएगा ये दिया गया है p of two which is equal to twelve, है ना। देखो p of to का मतलब क्या हुआ, हम यहाँ पे m के प्लेस पर क्या रखेंगे, टू, ठीक है। तो जब हम m के प्लेस पे टू रखेंगे ना, तो हमें इस पोलिनोमियल का वैल्यू क्या मिलेगा, ट्वेल्व मिलेगा, ऐसा इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसका रीजन बता सकते हो कि इट इज गिवन, ये सब हमने अपने मन से नहीं लिखा, ये तो क्वेश्चन में दिया गया है कि इस पोलिनोमियल का वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा for m which is equal to two, ठीक है। तो चलिए अभी देखते हैं p of to का मतलब क्या, हमें क्या करना होगा, इस पोलिनोमियल में m के प्लेस पर टू लिखना होगा, ठीक है। तो देखिए अभी ध्यान से देखते जाइएगा, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, ये p of to का मतलब m के प्लेस पर टू लिखना है। तो यहाँ पर देखो क्या है, m का क्यूब है ना, तो यहाँ पे आएगा टू का क्यूब, फिर उसके बाद टू इंटू एम के प्लेस पर हमें टू लिखना है, उसके बाद plus a which is equal to, ये p of to हो गया।
ये इक्वल है किसके? ट्वेल्व के, है ना? टू का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा? जल्दी से बताओ, टू का मल्टीप्लाई हमें तीन बार करना है, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा एट। तो मैंने इधर लिख दिया बच्चे लोग एट, फिर प्लस टू टू ज़ा फोर, फिर यहाँ पे plus a which is equal to twelve, आठ चार कितना होता है? बारह होता है, यहाँ पे आ जाएगा twelve plus a which is equal to twelve. अब ये जो ट्वेल्व है इसको उस साइड भेजो तो जब भी उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, है ना, यानी कि a which is equal to twelve minus twelve, twelve minus twelve करेंगे तो कितना आएगा? जीरो, यानी कि ए का वैल्यू हमें क्या मिला स्टूडेंट? जीरो मिल गया। मतलब यहाँ पर ए का वैल्यू क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख दो therefore value of a is zero. ठीक, थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हुआ। अब बारी है फोर्थ क्वेश्चन की। तो देखिए इसमें यहाँ पर ये पॉलिनोमियल दिया गया है m x square minus two x plus three, if p of minus one which is equal to seven then find the value of m, यानी कि सेम इसी के जैसा है। देखिए यहाँ पर ना p of minus one का वैल्यू क्या दिया है? सेवन। तो p of minus one का मतलब क्या हुआ, हम लोग यहाँ पर x के प्लेस पर क्या रखने वाले हैं? माइनस वन, ठीक है। और फिर हमें इसकी मदद से ये m का वैल्यू फाइंड करना है, बराबर। चलो देखते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे सॉल्यूशन। हमारे पास पॉलिनोमियल क्या है, ये है ना, तो इसको हम लोग मान लेते हैं p of x। यहाँ पे लिखते हैं कि let p of x, क्योंकि देखिए इसमें वेरिएबल क्या था, m था, है ना, तो हमने यहाँ पे p of m लिया था। इसमें वेरिएबल क्या है, x है, है ना, तो अभी हम यहाँ पे क्या लेने वाले हैं, अपने पॉलिनोमियल को p of x करके लिखने वाले हैं, ठीक है। तो बताइए यहाँ पर क्या आ जाएगा, mx का square minus two x plus three. अब क्या करोगे, तो देखो यहाँ पर क्या दिया है, p of minus one which is equal to seven, it is given in the question, ये क्वेश्चन में दिया गया है, अपने मन से हमने नहीं लिखा, ठीक है। अब p of minus one का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर ये जहाँ पर भी x है वहाँ पे हम लिखने वाले हैं माइनस वन। तो देखिएगा यहाँ पर m आएगा, x के प्लेस पर माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन का square minus two into x के प्लेस पर माइनस वन आएगा, यहाँ पे आएगा plus three which is equal to, ये किसके इक्वल है, तो सेवन के इक्वल है, ठीक है। अब माइनस वन का स्क्वायर करो, बोलो जल्दी से कितना आएगा, तो वन वन ज़ा वन और माइनस माइनस मिल करके प्लस, यानी कि यहाँ पर आएगा प्लस वन। फिर ये देखिएगा इधर minus two into minus one, तो माइनस माइनस प्लस और टू वन ज़ा टू, फिर यहाँ पे plus three which is equal to seven. यहाँ पे देखो वन इंटू एम करेंगे तो एम आएगा, दो तीन कितना होता है पाँच, which is equal to seven. अब ये फाइव को हम लोग उस साइड लेकर के जाएंगे तो m which is equal to seven minus five हो जाएगा, सात में से पाँच गया तो कितना आएगा, यस दो आएगा, यानी कि m का वैल्यू हमें क्या मिला स्टूडेंट, यहाँ पर टू मिल गया। हमें यही बताना था ना, तो देख लीजिए हमने यहाँ पर m का वैल्यू बता दिया है, कितना आया टू, है ना। तो यहाँ पर कितने क्वेश्चंस हमने कंप्लीट किए, चार क्वेश्चंस कंप्लीट किए, question number one two three and four, ठीक है। अब जो आपके आगे वाले क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में सॉल्व करेंगे, तो वो जो दोनों वीडियोस हैं ना उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आपको ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जा करके आप लोग आगे वाले वीडियोज़ को देखिएगा, ठीक है।